Hello friends, LGR study में आप सभी का स्वागत है। साथियों, अभी आप लोगों का विज्ञान का इंट्रोडक्शन क्लास होने वाला है, यानी कि आज हम लोग जो है विज्ञान के सिलेबस को जानेंगे, यानी कि ये जानेंगे कि विज्ञान में आप लोगों को क्या-क्या पढ़ना है और साथ ही साथ एग्जाम पैटर्न के ऊपर भी बात करेंगे, यानी कि विज्ञान का जो एग्जाम होगा वो किस तरह से होगा, किस टाइप के क्वेश्चन आपको विज्ञान में पूछे जाएंगे, उसके ऊपर भी पूरा अच्छा तरीका से डिटेल में हम लोग जो है डिस्कशन करने वाले हैं। तो काफ़ी महत्वपूर्ण क्लास अभी आप लोगों का होने वाला है। अगर आप पूरे विज्ञान को अच्छा तरीका से समझना चाहते हैं तो आज का क्लास काफ़ी महत्वपूर्ण होगा, क्योंकि आज विज्ञान का फर्स्ट क्लास आपका होने वाला है, ठीक है। और किसी भी जो सब्जेक्ट है उसका फर्स्ट क्लास काफ़ी मायने रखेगा, क्योंकि विज्ञान के पूरे कुंडली को यहाँ पर खोलने वाले हैं, उसके बारे में सब कुछ क्या करने वाले हैं आज जानने वाले हैं। इसके आगे तो केवल क्या करेंगे, चैप्टर बाय चैप्टर हम लोग पढ़ेंगे। और जितने भी प्यारे प्यारे बच्चे 2023 में bihar board से मैट्रिक का बोर्ड परीक्षा देने वाले हैं, तो आप सभी के लिए टारगेट बैच देख सकते हैं शुरू हो चुका है 450 प्लस मार्क की गारंटी के साथ। तो अगर आप भी 2023 में मैट्रिक के अंदर जो है 450 से ज़्यादा मार्क पाने का सपना देखते हैं तो यह कोर्स ज़रूर ज्वाइन कर लीजिएगा, क्योंकि इस कोर्स में आप लोगों को बहुत ही बेहतर तरीका से पढ़ाया जाएगा। अभी आपको मैं बता दूं कि इस कोर्स का तो फी है पैंतीस सौ रुपये पूरे साल का, लेकिन अभी ऑफर के तहत आप लोगों को मात्र नौ सौ निन्यानवे में पूरे साल का कोर्स आपको ये जो है मिल जाएगा। इस कोर्स के बारे में अगर आप नहीं जानते तो डिटेल जानकारी हम आपको आगे देंगे। अभी सबसे पहले हम लोग डिस्कशन करते हैं विज्ञान के सिलेबस और उसके एग्जाम पैटर्न के बारे में, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि विज्ञान जो है आपका आज इंट्रोडक्शन क्लास होगा। इसमें सबसे पहले इसका सिलेबस जानेंगे। सिलेबस that means क्या-क्या आपको विज्ञान के अंदर पढ़ना है, ठीक है। दूसरा एग्जाम पैटर्न के ऊपर बात करेंगे कि किस सिस्टम से आपका एग्जाम होगा, कितने क्वेश्चन पूछे जाएंगे, किस टाइप के क्वेश्चन पूछे जाएंगे, क्योंकि ये सब जानकारी लेने से हमें आगे के बारे में बहुत ज़्यादा चीज़ मिलता है और हम कुछ उस तरह तरीका से क्या कर पाते हैं, तैयारी कर पाते हैं। इस कोर्स के अंदर हम लोग कैसे पढ़ेंगे विज्ञान को, किस सिस्टम से पढ़ेंगे वो भी हम लोग बात करेंगे, और किस बुक से पढ़ेंगे वो भी बात करेंगे, और भी बहुत सारे जो बातें हैं हम लोग अभी इस क्लास में करने वाले हैं। तो चलिए शुरू कर लेते हैं। विज्ञान यानी कि साइंस के सिलेबस के ऊपर बात करते हैं। तो देखिए, साइंस जो है वो अगर आप एनसीईआरटी बुक खरीदते हैं तो एक ही बुक है एनसीईआरटी का, जिसके ऊपर लिखा है विज्ञान क्लास 10, और उसमें 15 चैप्टर हैं। कितने चैप्टर हैं? 15 चैप्टर।
और आपको पता होना चाहिए कि पंद्रह चैप्टर तीन भागों में बटा हुआ है। पूरा जो विज्ञान है वो तीन भागों में बटा हुआ है, फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायोलॉजी। देख सकते हैं विज्ञान का तीन पार्ट आप, आप ये होता है, आपको पता होना चाहिए। भौतिकी जिसको हम लोग फिजिक्स बोलेंगे, रसायन शास्त्र जिसको हम लोग केमिस्ट्री बोलेंगे, और जीव विज्ञान जो कि बायोलॉजी है। ठीक है, तो टोटल पंद्रह चैप्टर आपको पढ़ने हैं, पंद्रह सोलह चैप्टर। उसमें कुछ फिजिक्स का चैप्टर है, कुछ केमिस्ट्री का चैप्टर है, कुछ बायोलॉजी का चैप्टर है। तो चलिए अब जानते हैं कि फिजिक्स में कौन-कौन से चैप्टर्स हैं, उसके बाद जानेंगे केमिस्ट्री में कौन-कौन से चैप्टर्स हैं, बायोलॉजी में कौन-कौन से चैप्टर्स हैं। सबसे पहली बात है, आप यहाँ पर देख सकते हैं कि फिजिक्स यानी कि भौतिकी के बारे में। इसका सबसे पहला जो चैप्टर है वो है प्रकाश का परावर्तन। क्या है भाई साहब? प्रकाश का परावर्तन। प्रकाश का परावर्तन अगर मुख्य रूप से अगर आप एनसीईआरटी का अगर बुक खोलेंगे तो प्रकाश का परावर्तन और प्रकाश का अपवर्तन दोनों एक ही चैप्टर में मिला के रखा हुआ है। लेकिन बातें करी जाए, दोनों चीज तो रिलेटेड है, एक दूसरे से संबंधित है, लेकिन बातें चर्चा अलग-अलग है। प्रकाश के परावर्तन में हम लोग जो है जनरली दर्पण के बारे में पढ़ाई करते हैं और अपवर्तन के अंदर जो है लेंस के बारे में पढ़ाई करते हैं। तो प्रकाश का परावर्तन, दूसरा है प्रकाश का अपवर्तन, तीसरा है मानव नेत्र तथा रंग बिरंगा संसार, ये चैप्टर आपको पढ़ना है। चौथा विद्युत चैप्टर है। विद्युत चैप्टर भी काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण है आप लोगों के लिए। इसमें आपको पता होना चाहिए कि बहुत सारी चीज़ें पढ़ना है, एक एक टॉपिक आपको यहाँ पर हमारे द्वारा क्या किया जाएगा, इस कोर्स के अंदर पढ़ाया जाएगा। विद्युत धारा के चुंबकीय प्रभाव और छठा चैप्टर, चैप्टर है ऊर्जा के स्रोत। हमारे अकॉर्डिंग देखा जाए तो इतने चैप्टर आपको फिजिक्स के अंदर पढ़ना है और ये सभी के सभी चैप्टर एक एक चीज़ें इस चैप्टर का आपको इस कोर्स में पढ़ाया जाएगा। बात करते हैं बायोलॉजी यानी कि जीव विज्ञान के बारे में। जीव विज्ञान का भी कुल छह चैप्टर आप लोगों को पढ़ना है, जैसा कि आप देख सकते हैं। सबसे पहला है जैव प्रक्रम, इसके बाद है नियंत्रण एवं समन्वय, जीव जनन कैसे करते हैं, ये एक चैप्टर है। आनुवंशिकता एवं जैव विकास, ये आपका चौथा चैप्टर है। पांचवा चैप्टर है हमारा पर्यावरण, और जो लास्ट छठा चैप्टर है वो है प्राकृतिक संसाधनों का प्रबंधन। ठीक है, बायोलॉजी के अंदर ये सारे के सारे चैप्टर आपको पढ़ने हैं और एक एक चैप्टर मैं पूरे डिटेल में पढ़ाऊंगा, एक एक चीजें तोड़ तोड़ के पढ़ाऊंगा। रसायन शास्त्र, दैट मीन्स केमिस्ट्री। केमिस्ट्री को गौर से देखेंगे तो ये भी आपको यहाँ पर दिखेगा कि इसमें जो फर्स्ट चैप्टर है वो है रासायनिक अभिक्रियाएं एवं समीकरण, दूसरा है अम्ल क्षार एवं लवण, तीसरा चैप्टर है धातु एवं अधातु, चौथा है कार्बन एवं उनके यौगिक, पांचवा है तत्वों का आवर्ती वर्गीकरण और छठा है प्राकृतिक संसाधन। ठीक है, ये चैप्टर्स हैं जो कि आपको केमिस्ट्री के अंदर क्या करना है, पढ़ना है। तो ये था आपका सिलेबस, यानी कि इतने चैप्टर आपको class 10th में विज्ञान के लिए पढ़ना है।
तो ये सभी पढ़ेंगे तब जाकर के आप हंड्रेड परसेंट क्या कर सकते हैं, क्वेश्चन बना सकते हैं। मतलब ये कि हंड्रेड परसेंट पढ़ेंगे तो हंड्रेड परसेंट क्वेश्चन बनेगा। तो ये आपका हंड्रेड परसेंट सिलेबस है, यानी कि इतना चीज़ें आपको पढ़ना है विज्ञान के अंदर। अब आगे बढ़ते हैं कि और जानते हैं कि कैसे पढ़ेंगे, यानी कि हम लोग इस कोर्स के अंदर पूरे विज्ञान को कैसे पढ़ेंगे। अपना पढ़ाने का मेरा तरीका होगा, आपको सभी चैप्टर पढ़ाया जाएगा, इसमें एक एक चैप्टर पढ़ाएंगे कैसे, चैप्टर वाइज। सबसे पहले हम आप लोगों को थ्योरी देंगे, ठीक है। जो भी चैप्टर हम शुरू करेंगे वो हम अपने हिसाब से, अपने भाषा में, सरल भाषा में, आसान भाषा में हम उस चैप्टर का पहले पूरा थ्योरी हम आपको देंगे, टॉपिक वाइज टॉपिक। पूरा थ्योरी देने के बाद आप लोगों को प्रश्न भी करवाएंगे। प्रश्न में क्या है, पहले हम सब्जेक्टिव प्रश्न करवाएंगे। सब्जेक्टिव जो प्रश्न है वो करवाएंगे पहले, उसको कैसे एग्जाम में लिखना है वो सारा का सारा चीज़ क्या करेंगे बताएंगे, और वो सभी के सभी क्वेश्चन पढ़ाएंगे जो आपको डायरेक्ट एग्जाम में देखने को मिलेगा। और दूसरा है ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन। ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन भी आपको चैप्टर वाइज एक एक क्वेश्चन करवाया जाएगा। इसके बाद हम लोगों का जब सिलेबस पूरा कंप्लीट हो जाएगा तो उसके बाद बहुत सारा हम लोग मॉडल पेपर सॉल्व करेंगे, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन, यानी कि पिछले सालों में पूछे गए विज्ञान के क्वेश्चंस को भी हम लोग डिस्कशन करेंगे। इससे पता चलेगा कि हाँ, हमने जो चैप्टर पढ़ा है, यानी कि हमने जितना जो पढ़ाई किया है वो एग्जाम में कैसे पूछा जाएगा उसको, ठीक है। प्रीवियस ईयर को देखने से फ़ायदा ये होता है, पता चलता है कि आखिर एग्जाम में क्वेश्चन कैसे पूछा जाता है। तो इस सिस्टम से हम लोग पढ़ेंगे, मतलब हंड्रेड परसेंट पढ़ेंगे। अगर आप ये कोर्स ज्वाइन करते हैं, हमारे साथ जुड़ते हैं, पूरा विज्ञान पढ़ते हैं इसमें, तो एक एक चीज़ें आपको यहाँ ही पढ़ाया जाएगा, इससे बाहर आपको कुछ भी जाने की ज़रूरत नहीं है। अब बात करेंगे हम लोग एग्जाम पैटर्न के ऊपर, यानी कि एग्जाम जो होगा वो किस सिस्टम से होगा, कैसे होगा, इसके बारे में हम लोग क्या करते हैं, बात करते हैं। एग्जाम पैटर्न जहाँ तक बात है तो हमने बताया भी था, सभी सब्जेक्ट में आपको 50 परसेंट सब्जेक्टिव क्वेश्चन पूछा जाएगा और 50 परसेंट ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पूछा जाएगा। विज्ञान के बारे में बात करें तो विज्ञान का जो एग्जाम है वो तीन भागों में बटा होता है। कितने भागों में? तीन भागों में। 20 प्लस चालीस प्लस चालीस क्या है वो समझिए। 50 परसेंट सब्जेक्टिव, 50 परसेंट ऑब्जेक्टिव तो होगा, लेकिन याद रखिएगा विज्ञान का 100 मार्क का जो एग्जाम है वो तीन भागों में बटा होता है, 20 मार्क प्लस 40 मार्क और प्लस 40 मार्क, ठीक है। ये 20 मार्क जो है वो प्रैक्टिकल है, प्रैक्टिकल एग्जाम जो होगा, प्रैक्टिकल का जो परीक्षा होगा उसमें आपको 20 मार्क मिलेगा। 40 मार्क आपका ऑब्जेक्टिव है, ये प्रैक्टिकल मान लीजिए, ये ऑब्जेक्टिव और ये 40 मार्क का क्या होगा, सब्जेक्टिव पूछा जाएगा।
तो प्रैक्टिकल में तो आपको ज़्यादा टेंशन लेना नहीं है, एक एक जानकारी हमारे द्वारा आपको दिया जाएगा कि कैसे प्रैक्टिकल में क्या करना है, किस तरह से कॉपी लिखना है, सब कुछ बताएंगे हम, ठीक है। तो प्रैक्टिकल का तो ये हम अच्छा तरीका से जानकारी दे ही देंगे। ऑब्जेक्टिव और सब्जेक्टिव देखिए, 50% ऑब्जेक्टिव, अगर प्रैक्टिकल 20 मार्क का हो गया और ये प्रैक्टिकल का जो सिस्टम है वो आपके स्कूल में ही होगा, इसका एग्जाम सेंटर पे नहीं होगा, स्कूल में ही होगा, ठीक है। तो 40 और 40 80, ये 80 मार्क का ही एग्जाम आपके सेंटर पर होगा, यानी कि जहां भी आपका एग्जाम सेंटर पड़ेगा वहां पर इस 80 मार्क का एग्जाम होगा। अब 80 मार्क में 50% की बात करें तो 40 मार्क सब्जेक्टिव होता है, 40 मार्क ऑब्जेक्टिव होता है। अब याद रखिए कि 50% जो आपको सब्जेक्टिव पूछा जाएगा उसमें दो तरह के क्वेश्चन होंगे, दो मार्क वाला क्वेश्चन और पांच मार्क वाला क्वेश्चन, ठीक है, दो मार्क वाला और पांच मार्क वाला। साथ ही साथ इधर जो है ऑब्जेक्टिव होगा उसमें भी वो अस्सी क्वेश्चन दिया जाएगा आपको, अस्सी क्वेश्चन दिया जाएगा ऑब्जेक्टिव में, अस्सी क्वेश्चन दिया जाएगा। अस्सी में से मात्र आपको चालीस क्वेश्चन को बनाना होगा और आपको मार्क मिलेगा इसके लिए चालीस। कितना मार्क मिलेगा? चालीस मार्क मिलेगा। तो अस्सी जो क्वेश्चन होगा ऑब्जेक्टिव का उसमें से कोई भी चालीस आप बना सकते हैं। ऐसा नहीं कि एक से लेके चालीस तक बनाएंगे और इकतालीस से लेके अस्सी तक छोड़ेंगे, ऐसा नहीं करना है। कोई भी एक से लेकर अस्सी तक में से कोई भी चालीस क्वेश्चन आप बनाएंगे और कोई भी चालीस क्वेश्चन आप क्या कर सकते हैं, छोड़ सकते हैं। यानी कि जो जो चालीस क्वेश्चन आपको आता होगा उसको बनाना है और जो नहीं आएगा उसको छोड़ना है। वैसे अगर आप पढ़िएगा, पूरे साल मेहनत कीजिएगा तो एक एक क्वेश्चन आपको बन जाएगा, लेकिन बनाना नहीं है फिर भी चालीस ही बनाना है, ठीक है। तो ये तो रहा ऑब्जेक्टिव का फंडा, इसके लिए आपको चालीस मार्क मिलेगा अगर चालीस सही बना के आते हैं तो। ऑब्जेक्टिव हो गया। सब्जेक्टिव में दो मार्क के क्वेश्चन होंगे और पांच मार्क के क्वेश्चन होंगे। इसमें भी दो मार्क वाला क्वेश्चन जो है डबल दिया जाएगा। जैसे कि मान लीजिए कि दो मार्क वाला दस क्वेश्चन का अगर जवाब देना है तो आपको बीस क्वेश्चन दिया जाएगा और दस क्वेश्चन का उत्तर देना होगा। पांच मार्क वाला अगर चार क्वेश्चन का जवाब देना है, यानी कि मान लीजिए कि तीन क्वेश्चन का जवाब देना है, तो अगर तीन क्वेश्चन का जवाब देना है तो क्वेश्चन देगा छह, पांच मार्क वाला छह क्वेश्चन देगा और छह में से किसी तीन को बनाना है, तीन को छोड़ना, यानी कि फिफ्टी परसेंट ज्यादा क्वेश्चन दिया जाएगा, ठीक है। और इसके लिए आपको मिलेगा चालीस मार्क। ये सिस्टम अभी चल रहा है और इस साल भी फॉलो किया गया है कोरोना के कारण। और अगर कोरोना नहीं रहा तो हो सकता है कि ये पैटर्न चेंज भी हो जाए। ऑब्जेक्टिव सब्जेक्टिव तो पूछेगा उतना ही, लेकिन क्वेश्चन का संख्या कम हो जाएगा। जैसे अभी अस्सी क्वेश्चन दे रहा है तो हो सकता है कि क्या कर दे, क्वेश्चन को कम कर देगा, पचास देगा या अड़तालीस देगा और उसमें से चालीस बनाना होगा। तो कुछ भी करेगा ना, अगर आप पढ़ेंगे शुरू से अंत तक तो आप आराम से क्या कर सकते हैं, बना सकते हैं, एक एक क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हैं। तो ये रहा कुछ एग्जाम पैटर्न। इस तरह से आपको एग्जाम में देखने को सारी की सारी चीज़ें जो है मिलेगा। किस बुक से पढ़ेंगे, कई बच्चे बात करते रहते हैं और पूछते रहते हैं। देखिए, विज्ञान में हम लोग जो पैटर्न फॉलो करने वाले हैं वो होगा एनसीईआरटी का पैटर्न, यानी कि एनसीईआरटी के अकॉर्डिंग हम लोग पढ़ाई करेंगे और एनसीईआरटी है सरकारी बुक और एग्जाम भी सरकार लेती है, ठीक है। दूसरी बातें हैं कि हम पैटर्न तो फॉलो करेंगे एनसीईआरटी का, लेकिन हम वो सब कुछ पढ़ाएंगे जो अलग अलग बुक्स में भी दे रखा है, ठीक है। तो आपको ये घबराना नहीं है कि सर आप किस बुक से पढ़ाएगा किस बुक से नहीं पढ़ाएगा। अगर आप मेरा क्लास शुरू से अंत तक देखते हैं, जैसे कि मान लीजिए हमने फिजिक्स का फर्स्ट चैप्टर पढ़ाया प्रकाश का परावर्तन, और मैं जिस दिन बोल दिया कि आज प्रकाश का परावर्तन खत्म हो गया, उसके बाद आप उस चैप्टर से रिलेटेड किसी भी बुक से क्वेश्चन उठा लीजिए, कहीं भी मिला लीजिए, उससे ज़्यादा नहीं होगा कहीं भी, ठीक है। तो पैटर्न तो फॉलो होगा एनसीईआरटी का, कंसेप्ट मेरा होगा, मतलब एकदम सरल भाषा, आसान भाषा में आप लोगों को चीज़ें पूरा लिखा हुआ मेरे शब्दों में मिलेगा, ठीक है। किसी भी बुक का या फिर कहीं का लैंग्वेज नहीं होगा, अपने शब्दों का लैंग्वेज होगा, ठीक है। उससे पढ़ेंगे और पढ़ेंगे ऐसे कि भाई कोई भी हो, कोई भी बुक हो, आप वहां से क्वेश्चन आपको सारा बन जाएगा, एक एक चीज़ें आप सीख पाएंगे सभी के सभी चीज़ों को, ठीक है। तो बुक का ज़्यादा आपको टेंशन नहीं लेना है, क्लास कीजिए, क्लास कीजिएगा, जितना क्लास में आपको बताया जाएगा उतना पढ़ लो भाई साहब, बेड़ा पार है आपका, ठीक है। सिलेबस कम कंप्लीट होगा, कई बच्चों के मन में ये कीड़ा काटते रहता है कि सिलेबस कब कंप्लीट होगा। भाई शुरू किया मैंने तो आपको कंप्लीट भी करके दूंगा और दो से अढ़ाई महीना पहले आपका सिलेबस कंप्लीट कर दूंगा मैं। एग्जाम से दो से ढाई महीने पहले पहले हम सिलेबस कंप्लीट कर देंगे ताकि आपको भरपूर जो है टाइम मिले किसके लिए, तो ये रिवीजन के लिए। और उससे भी जल्दी हम कर देंगे क्योंकि अगर हमने क्लास लेना शुरू कर दिया तो फिर उसके बाद एकदम कंटिन्यू जो है चलता रहेगा, ठीक है। तो सिलेबस आपके दो से अढ़ाई महीने पहले कंप्लीट हो जाएगा, उसके लिए आपको हल्का भी टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। ये जो बैच है, इस बैच के बारे में अगर आप लोग नहीं जानते तो मैं बता दूं, और जो लोग ज्वाइन नहीं किए तो जरूर ज्वाइन कर लीजिए अच्छे भविष्य के लिए, अच्छे तैयारी के लिए, ठीक है। इसमें आप देख सकते हैं कि आप लोगों को सभी विषय का बेहतर से बेहतर तैयारी करवाया जाएगा, सभी विषय का चैप्टर वाइज थ्योरी प्लस प्रश्न करवाया जाएगा, आपको सभी का PDF भी दिया जाएगा, चैप्टर वाइज Online Test भी आपको देखने को मिलेगा। जैसे चैप्टर कंप्लीट हुआ तो उसका Online Test आपको वहां पर देखने को मिलेगा, मॉडल पेपर पूरा करवाया जाएगा, प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन पूरा यहाँ पर करवाया जाएगा और फी मात्र अभी आपको नौ सौ निन्यानवे लग रहा है। इससे जो है <clears throat> कम किसी भी कीमत पे नहीं लग सकता है क्योंकि बहुत सारी चीज़ों को मैनेज करना होता है। आपको लगता होगा कि सर अकेले आते हैं क्लास करके चले जाते हैं, नहीं, बहुत सारा इसमें सिस्टम होता है, बहुत सारे अलग तरीका से काम करना होता है। तो ये आप चीज़ें समझने की कोशिश करेंगे। दूसरी बातें अगर आगे बढ़ेंगे तो देख सकते हैं कि क्या क्या पढ़ेंगे इसमें। ऑल सब्जेक्ट पढ़ेंगे, गणित, विज्ञान, सामाजिक विज्ञान का सब चीज़ आपको यहाँ पर पढ़ने को मिलेगा, हिंदी संस्कृत भी होगा। और जो बच्चे हिंदी संस्कृत नहीं पढ़ते हैं वो मैथिली पढ़ते हैं या नन हिंदी यानी कि अहिंदी पढ़ते हैं तो वो भी यहाँ पर पढ़ाया जाएगा। Full Syllabus यानी इससे बाहर कुछ नहीं।
No coaching no other class. अगर आप इस कोर्स को ज्वाइन करते हैं तो कोई भी कोचिंग करने की जरूरत नहीं है, घर में बैठ के पढ़िए, ठीक है, और कोई भी दूसरा क्लास करने की कोई भी जरूरत आपको नहीं पड़ेगा। इस कोर्स की विशेषताओं के बारे में तो हमने बात कर ही लिया है, प्राइस के बारे में बात कर ही लिया है, कोर्स का फी कितना होगा तो नौ सौ निन्यानवे अभी आपको लग रहा है। जल्दी से जल्दी ज्वाइन कर लेंगे, नहीं तो कुछ ही दिनों में आपका ये फी हो जाएगा पैंतीस सौ, तो फिर समस्या आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। क्लास कहाँ चलेगा तो L G R study live app पे चलेगा। अगर आप ये वीडियो लाइव ऐप पर देख रहे हैं तो बस यहीं पे चलेगा, ठीक है। आप L G R study live app download कैसे करेंगे तो प्ले स्टोर पर सर्च कीजिए L G R study live app, search कीजिएगा तो ये दो ऐप आपको दिखाई देगा। ये वाला ऐप है live app, L G R study live app, ये है लाल वाला, ठीक है। इस ऐप को डाउनलोड कर लीजिए, इस पे आपका पेड क्लास ये वाला चलेगा और ये ऐप भी डाउनलोड कर लीजिएगा, ये भी देख सकते हैं Lgr Study का ही ऐप है। तो दो ऐप आप लोगों के सभी के मोबाइल में होना चाहिए। इस ऐप में आपको सारा का सारा फ्री आपको सब कुछ डिटेल जो है मिलेगा। तो ये दोनों ऐप डाउनलोड कर लीजिए और कोर्स आपको लाइव ऐप पे क्या करना है, ज्वाइन करना है। कोर्स कैसे ज्वाइन करें इसके बारे में मैं अगर आपको बता दूं तो आप याद रखेंगे, सबसे पहला काम आपको क्या करना है, स्टेप वन में Lgr Study live app down install करना है प्ले स्टोर से। इंस्टॉल करने के बाद रजिस्टर पे क्लिक कीजिए। रजिस्टर पर क्लिक करने के बाद आप यहाँ पर सारा अपना डिटेल क्या कर दीजिएगा, फिल कर दीजिएगा। डिटेल फिल करने के बाद आप जैसे ही यहाँ पर रजिस्टर पर क्लिक कीजिएगा तो आपके सामने ये वाला पेज ओपन होगा। इसमें आपको क्लास सेलेक्ट करने के लिए बोलेगा, तो आप टेंथ में भाई साहब तो टेंथ सेलेक्ट करेंगे, ठीक है। टेंथ पर क्लिक करके आप यहाँ पर आ, सेव का ऑप्शन होगा, इसमें सेव पर जैसे ही क्लिक कीजिएगा तो इस तरह का आपके सामने ओपन हो जाएगा, ठीक है। इसमें आप लोगों को पेड कोर्स पर कोर्सेज पर क्लिक करना है। पेड कोर्स पर जैसे ही क्लिक कीजिएगा तो आपके सामने आ जाएगा इस तरह का इंटरफेस और यहाँ पर आपको कोर्स दिख जाएगा bihar board matric tenth परीक्षा 2023। यहाँ पे बाय नाउ का ऑप्शन होगा, बाय नाउ पर जैसे ही क्लिक कीजिएगा तो आपके सामने ऑप्शन आएगा पे ऑनलाइन का। पे ऑनलाइन पर जैसे ही क्लिक कीजिएगा तो ये इस तरह का इंटरफेस आपके सामने आएगा। इसमें आपको पेटीएम, फोन पे, कार्ड, यूपीआई किसी भी सिस्टम से, नेट बैंकिंग किसी भी तरीका से नौ सौ निन्यानवे रुपये आप पे कर दीजिए, आपका क्लास अनलॉक हो जाएगा और पूरे सब्जेक्ट का क्लास, सभी चैप्टर का क्लास आप देख पाएंगे, ठीक है। आपके पास अगर यूपीआई या Paytm, PhonePe, card, net banking नहीं है तो आप दूसरे के मोबाइल से भी पेमेंट करवा सकते हैं। और अगर आपको इसके बारे में जानकारी नहीं है, पेमेंट करने में कोई भी दिक्कत है या फिर कोर्स से रिलेटेड कोई भी दिक्कत है, पढ़ाई से रिलेटेड कोई भी दिक्कत है तो आप इस नंबर पे कॉल कीजिए, ठीक है। व्हाट्सएप मत कीजिए क्योंकि व्हाट्सएप पर जल्दी रिप्लाई देना मुश्किल हो जाता है, हजारों बच्चों के कमेंट्स ये होते हैं।
तो आप कॉल कीजिए, कॉल करेंगे तो कॉल का टाइम क्या बता देता हूँ, सात से लेकर के शाम दस तक आप कॉल कर सकते हैं। इसमें आप जो भी समस्या है आप उसका जानकारी ले सकते हैं, ठीक है। और आलतू फालतू के कामों के लिए कॉल ना करें, नहीं तो फिर दिक्कत आएगा आपके साथ। बस जो काम है उसके लिए आप क्या कीजिए, कॉल कर सकते हैं। बात करें कि ये जो दोनों ऐप है, दोनों ऐप के बारे में मैं डिटेल बता ही देता हूँ। ये जो ऐप है वो आपका ये वाला ऐप है जिसमें आपको सभी विषय का वीवीआई ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन का PDF, सब्जेक्टिव क्वेश्चन का PDF, quick revision note, model paper, class note और Online Test, ये सारा का सारा चीज़ यहाँ पर आपको बिल्कुल फ्री में मिलेगा इस ऐप पर, ठीक है। तो ये व्हाइट वाला ऐप तो जरूर डाउनलोड कर लीजिए। और दूसरा है ये लाइव ऐप लाल वाला, तो ये आपका ये वाला ऐप है जिसमें आपको पेड कोर्सेज जो है देखने को मिलेगा। तो ये दोनों के दोनों ऐप आप लोग जरूर जो है डाउनलोड कर लीजिएगा और पूरा का पूरा विज्ञान आप लोगों को मेरे साथ बहुत अच्छा तरीका से पढ़ने का मौका मिलेगा। तो आशा करते हैं कि आप लोगों को आज का जो जानकारी है समझ में आ गया होगा। हम आशा करते हैं कि आप लोग जरूर कोर्स ज्वाइन करेंगे। Thank you so much, good bye.